हाय फ्रेंड्स, मैं साधना मौर्य आप सभी का हमारे जी के के स्पेशल वीडियो में स्वागत करती हूँ। तो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, कोशिका के अध्ययन को क्या कहा जाता है? यह क्वेश्चन एसएससी सीएचएसएल में पूछा गया है। ऑप्शन है ornithology, option B cytology, option C ecology, option D entomology. तो इसका उत्तर क्या है? इसका उत्तर है साइटोलॉजी। कोशिका के अध्ययन को साइटोलॉजी कहते हैं। आगे देखते हैं पॉइंट में, पक्षियों के अध्ययन को ऑर्नियोलॉजी कहते हैं। कैंसर विज्ञान के अध्ययन को ऑन्कोलॉजी कहते हैं। कीटों के अध्ययन को एंटोलॉजी एंटोमोलॉजी कहते हैं। आगे देखते हैं नोट पॉइंट में, इन सबको अच्छे से याद कर लेना। सिक्के के अध्ययन को न्यूरोमेस्टिक्स कहते हैं। अभिलेखों को अध्ययन को इपिग्राफिक कहते हैं। जीवाश्म के अध्ययन को जीवाश्म विज्ञान या पेंटोलॉजी कहते हैं। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन दो, निम्न में से किस कप का संबंध बैडमिंटन से नहीं है? यह प्रश्न है मध्य प्रदेश पुलिस में पूछा गया है। Thomas cup, Uber cup, Sudirman cup, Davis cup. तो इसका उत्तर क्या है? इसका उत्तर है डेविस कप। राइडर कप का संबंध गोल्फ से है। सैयद मुश्ताक कप और विजय हजारे कप का संबंध क्रिकेट से है। डुरंड कप का संबंध फुटबॉल से है। वेलिंगटन कप का संबंध नौकायान या रोइंग से है। डेविस कप का संबंध टेनिस से है, ये तो मैंने पहले ही बता दिया। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। खजुराहो नृत्य महोत्सव का आयोजन किस जिले में होता है? यह प्रश्न एमपी पुलिस में पूछा गया है। छतरपुर में, निमाड़ी में, सिद्धार्थनगर, बीकानेर में। तो उत्तर है छतरपुर में खजुराहो महोत्सव का आयोजन होता है। आगे देखते हैं, तानसेन महोत्सव का आयोजन ग्वालियर में होता है, जो कि मध्य प्रदेश में है। खजुराहो का निर्माण चंदेल के शासकों ने करवाया था। पंचायतन शैली का संबंध खजुराहो से है। आगे देखते हैं, खजुराहो के मंदिरों में सबसे विशाल कांदिरा महादेव मंदिर है, जो मूलतः शिव मंदिर है। मंदिर का निर्माण उन्नीस नौ सौ निन्यानवे सन ईस्वी में हुआ था तथा इसकी लंबाई 102 और चौड़ाई 36 और ऊंचाई 101 है। स्थानीय मत के अनुसार इसका कांदरी नामकरण भगवान शिव के नाम पर कंदप्तरी के अनुसार हुआ था। इस कंदप्तरी से कंडपी शब्द का विकास हुआ, जो कालांतर में कंदरिया में परिवर्तित हो गया। ये देखिए वो मंदिर है कांदरिया महादेव का। इस मंदिर को अच्छे से याद रखना है। यह प्रश्न भी पूछा जाता है कि खजुराहो में सबसे प्रसिद्ध मंदिर कौन सा था, तो इसका उत्तर है कालंदरिया महादेव जगदम्बी मंदिर। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निमाड़ी मिर्ची महोत्सव के लिए प्रसिद्ध है। सिद्धार्थनगर कला महोत्सव के लिए प्रसिद्ध है। यह भारत के उत्तर प्रदेश राज्य में है। बीकानेर ऊँट महोत्सव के लिए प्रसिद्ध है। आगे देखते हैं। नाभिकीय रिएक्टर में नियंत्रण छड़ के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? यह प्रश्न बिहार सब इंस्पेक्टर में पूछा गया। भारी जल, यूरेनियम, कैडमियम, ग्रेफाइट। तो इसका उत्तर क्या है? कैडमियम। कैडमियम का प्रयोग नाभिकीय रिएक्टर में नियंत्रण छड़ के रूप में किया जाता है। सूर्य के अंदर ऊर्जा का स्रोत नाभिकीय संलयन कहलाता है। परमाणु सिद्धांत को नाभिकीय विखंडन कहते हैं। आगे देखते हैं। नाभिकीय विखंडन में ईंधन के रूप में यूरेनियम 235 का प्रयोग होता है। नाभिकीय विखंडन में मंदक के रूप में भारी जल D two O plus graphite का प्रयोग होता है। नाभिकीय विखंडन में नियंत्रण छड़ के रूप में कैडमियम का प्रयोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच, केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्था कहाँ स्थित है? यह प्रश्न है बिहार सब इंस्पेक्टर में पूछा गया। लखनऊ, करनाल, शिमला, कटक। तो इसका उत्तर है लखनऊ। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आज का लाइक टारगेट है पचास, हमें आशा है कि आप करा देंगे पचास लाइक। और वीडियो को कमेंट शेयर करना ना भूले। केंद्रीय औषधि अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? लखनऊ में। करनाल में सेंट्रल डेयरी रिसर्च सेंटर स्थित है। करनाल हरियाणा राज्य के अंदर पड़ता है। केंद्रीय चावल अनुसंधान केंद्र कटक में स्थित है, जो उड़ीसा राज्य में है। उड़ीसा महानदी के किनारे स्थित है।